Hello everyone, welcome back to my channel Better Kids Education. Students, आज की वीडियो में हम पढ़ेंगे कक्षा 3 के पर्यावरण अध्ययन की किताब आसपास का पाठ 3 पानी रे पानी। तो बच्चों, आपने पाठ पढ़ा ही होगा, आज हम इस पाठ के question answer करेंगे। तो बच्चों, वीडियो को शुरू करने से पहले आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें ताकि आपको आने वाले वीडियोस के नोटिफिकेशन मिलते रहें। तो शुरू करते हैं। क्वेश्चन 1 है, क्या तुम पानी पर कोई कविता या गाना जानते हो? कक्षा में सुनाओ। तो आंसर है बच्चों इसका, पानी रे पानी tera rang kaisa, जिस रंग में मिल जाए उस रंग जैसा। अगला क्वेश्चन है, कविता में पानी से जुड़ी कौन सी आवाज़ों की बात की गई है? कुछ आवाज़ें तुम भी बताओ। आंसर है बच्चों, कविता में पानी से जुड़ी निम्न आवाज़ों की बात की गई है, जैसे कि कल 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 कल, छल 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 छल, छपाक छपाक, झरझर झरझर, टप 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 टप। अगला क्वेश्चन है, कवि ने क्या कहा है, पानी कहाँ कहाँ है? आंसर है बच्चों, कवि ने कहा है कि पानी नदी में, झरने में, झील तथा कुएं में है। अगला क्वेश्चन है, नीचे दिए गए जिन कामों में पानी की ज़रूरत है उन पर सही का निशान लगाओ। तो हमें पानी की ज़रूरत किन किन कामों में होती है? खेलने में नहीं, गाना गाने में नहीं, चाय बनाने में होती है, आटा गूंदने में पानी की ज़रूरत होती है, लिखने में पानी की ज़रूरत नहीं होती, नाव चलाने में पानी की ज़रूरत होती है, चित्र बनाने में पानी की ज़रूरत नहीं होती, पौधों को उगाने में पानी की ज़रूरत होती है, पंखा चलाने में पानी की ज़रूरत नहीं होती। अगला क्वेश्चन है, ऐसे चार काम लिखो जो तुम पानी के बिना कर सकते हो और तुम पानी के बिना नहीं कर सकते हो। आंसर है, बोलना, चलना, पढ़ना, खेलना जैसे काम मैं पानी के बिना कर सकता हूँ या कर सकती हूँ। खाना बनाना, बर्तन धोना, नहाना, कपड़े धोना जैसे काम बिना पानी के संभव नहीं है। अगला क्वेश्चन है, इन कामों में सबसे ज़्यादा पानी जिसमें लगता है उसे पहले लिखो, बाकी को ज़्यादा से कम के क्रम में लिखो। काम नहाने में, पीने में, घर धोने में, खेत में पानी देने में, आटा गूंधने में। आंसर है खेत में पानी देने में, घर धोने में, उसके बाद नहाने में, उसके बाद आटा गूंधने में और फिर पीने में। अगला क्वेश्चन है, कहाँ से मिलता है पानी? तुमने कविता में नदी, झरने, तालाब और कुएं के बारे में पढ़ा, इनसे हमें पानी मिलता है। तुम पानी कहाँ कहाँ से लाते हो? तुम्हारे घर में या घर के आसपास, इनमें से जो जो हैं उन पर गोला लगाओ। तो बच्चों, झील, कुआं, तालाब, झरना, सागर, नदी, नहर, ट्यूबवेल, नल, नलकूप, टांका, गर्म सोता। बच्चों, इनसे हमें पानी मिलता है। तो आपके घर जो भी पानी के स्रोत हैं इनमें से आप उन पर गोला लगाएंगे। अगला क्वेश्चन है, क्या तुमने कभी ज़मीन से गर्म पानी निकलते देखा है? हाँ, सूरजकुंड जो कि हरियाणा में है। तो बच्चों, आपने जहाँ भी देखा है आप उसका नाम यहाँ लिखेंगे। अगला क्वेश्चन है, क्या तुम्हारे गांव या शहर में कोई नदी बहती है? यदि हाँ बहती है तो उसका नाम क्या है? आंसर है, दिल्ली में यमुना नदी बहती है।
अगला क्वेश्चन है, तुम्हारे घर में पीने का पानी कहाँ से आता है? आंसर है, हमारे घर में पानी नल द्वारा आता है। तो बच्चों, आपके घर में पानी पीने के लिए जहाँ से भी आता है आप उसका नाम यहाँ लिखेंगे। अगला क्वेश्चन है, क्या पानी लाने घर से दूर जाना पड़ता है? पानी लाने में कितना समय लगता है? आंसर है नहीं, शहरों में पानी नल द्वारा घर पर आता है, परंतु गांव में पानी दूर से लाना पड़ता है। अगला क्वेश्चन है, क्या आसपास के सभी लोग वहीं से ही पानी लेते हैं? आंसर है हाँ। अगला क्वेश्चन है, क्या ऐसे भी कुछ लोग हैं जिनको वहाँ से पानी भरने नहीं दिया जाता है? तो आंसर है नहीं, सभी को वहाँ से पानी भरने दिया जाता है। अगला क्वेश्चन है, पानी को भरकर रखने की ज़रूरत क्यों पड़ती है? इसका आंसर है, पानी को भरकर इसलिए रखा जाता है ताकि पानी न आने पर उसका ज़रूरी कामों में प्रयोग किया जा सके। अगला क्वेश्चन है, तुम्हारे घर के लिए पानी भरने का काम कौन-कौन करता है? तो बच्चों इसका आंसर है माता-पिता। आपके घर पर जो भी इस काम को करते हैं आप उनका नाम यहाँ पर लिखेंगे। अगला क्वेश्चन है, चित्र में दिए सभी बर्तनों में पानी भरा हो तो यह तुम कैसे कह सकते हो कि किस बर्तन में सबसे कम पानी होगा? तो बच्चों यहाँ पर चित्र में ये बर्तन है, तो लोटे में पानी सबसे कम होगा क्योंकि यह सबसे छोटा बर्तन है। तो आप देख सकते हैं जो लोटा है वो सबसे छोटा बर्तन है, इसीलिए इसमें कम पानी आएगा। अगला क्वेश्चन है, किस बर्तन में सबसे ज़्यादा पानी होगा? तो बाल्टी में सबसे अधिक पानी होगा क्योंकि यह सबसे बड़ा बर्तन है। यहाँ देख सकते हैं बाल्टी सबसे बड़ी है, इसीलिए इसमें ज़्यादा पानी आएगा। अगला क्वेश्चन है, तुम्हें क्या लगता है क्या छुटकी के गिलास में कम पन्ना था? तो बच्चों इसका उत्तर है नहीं, छुटकी के गिलास में कम पन्ना नहीं था। बच्चों ये तीन गिलास हैं, इनमें बराबर पन्ना है, लेकिन ये गिलास जो है ये चौड़ा है, ऊंचा ना होकर चौड़ा है, लेकिन जो इसमें पन्ना है जिसे रस कहा जाता है ये बराबर है। अगला क्वेश्चन है, पानी कहाँ कहाँ से मिलता है? वर्ग पहेली में ढूंढो और गोला लगाओ। क्या तुम दस और ढूंढ पाए? आंसर है मैं दस से ज़्यादा ढूंढ पाया। तो यहाँ देखेंगे, फर्स्ट है बावड़ी, बारिश, झील, नल, कुआं, सागर, नहर, नदी, टाँका, तालाब। तो ये सभी जो हैं पानी के स्रोत हैं जिनसे हमें पानी मिलता है। अगला क्वेश्चन है, इनसे जो अलग हैं उस पर गोला लगाओ और बताओ क्यों। नदी, पहाड़, तालाब, सोता। तो बच्चों यहाँ पर पहाड़ जो है वो अलग है क्योंकि पहाड़ पर ज़रूरी नहीं है कि पानी हो। अगला है नहाना, कपड़े धोना, तैरना, कंघी करना, आटा गूंदना। तो बच्चों नहाना, कपड़े धोना, तैरना और आटा गूंदने में पानी की ज़रूरत होती है, लेकिन जब कंघी करते हैं तो उसमें पानी की ज़रूरत नहीं होती है, इसलिए अलग है। अगला है मछली, बत्तख, बंदर, मगरमच्छ, कछुआ। तो बच्चों मछली, बत्तख, मगरमच्छ और कछुआ ये पानी में रह सकते हैं, लेकिन जो बंदर है वो पानी में नहीं रहता, इसलिए इनमें ये अलग है। नेक्स्ट है कार, नाव, बस, रेलगाड़ी, साइकिल। तो बच्चों इन सभी में नाव जो है वो पानी में चलती है, बाकी के जो साधन हैं वो पानी में नहीं चलते हैं।
बच्चों, यदि आपको ये वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक शेयर करना ना भूलें और यदि आप इस चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करें। Thank you.